असुर की पूरी सीरीज मैंने दो बार देखी तब जाकर मुझे दस ऐसे हिडेन डेटेल्स मिली जो तुमने जरूर मिस कर दी होगी अपीसोड के स्टार्टिंग में जब डीजे अपना फोन ओन करता है तो हम देखते हैं के डीजे को बहुत सारे मैसेज आयूए है उस टाइम पर असुर न तीन लोगों को मार दिया रहता है लेकिन जब तुम सेकंड की सुई पे ध्यान दोगे तो वो 36 सेकंड पे थी तुम जब लोगों को मानने के बाद का टाइम चेक करोगे तो पता चलेगा हाट अटेक के 36 सेकेंड बाद उन तीन लोगों की मौत होती है नमबर तीन जैसा कि हमें असूर सीजन वन से ही दिखाये जा रहा था कि सुब कुछ भी करने से पहले हिंट देता है उसका एक और एक्जामपल सीजन टू में भी देखने को क्लियरली मिला जब सुब अपने साथियों के साथ घर जाता है तो अरजुन की कहानी सुनाता है कि कैसे अरजुन के अस्त्रों के काम खतम होने के बाद वो किसी के काम के नहीं रहते वैसे ही सुब अपने साथ ही जगदीश को मार देता है क्योंकि उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी इस वाले सीन में जब धननजर टॉर्चर करने के लिए स्वात्य को इंसुलीन दे रहा होता है तब हम क्लियरली उसके हाथों पे बैंडेज देख सकते हैं जो कि डीजे ने यहाँ पंच किया था तब उसे चोट आई थी नमबर पाच ये वाला थोड़ा फनी है डीजे और नैना जब डार्क में यूजर के कमेंट पढ़ रहे होते है तब वहाँ एक यूजर होता है जिसका नाम सैलमोन भाई होता है जब डीजे फर्स टाइम वरिंदा से मिलने जाता है तो वो मदर और बेबी की स्कल्प्चर बना रही होती है जो हमें ये हिंट भी दे रहा है कि वरिंदा प्रेगनेंट हो सकती है और वो बच्चा सुब का होगा नमबर साथ जैसा कि हमें पता है सुब हर काम AI के प्रेडिक्शन के साब से करता है लेकिन जब रसूल ने इस आनी को मार दिया था तब उसने टाइम लाइन में छीर चार कर दी थी जिससे प्रेडिक्शन में उलट फेर हो गया था इसलिए सुब रसूल से कहता है यक को हाथ खुले रहते हैं अब हमें कमेंट करके बताइए यह डिटेल है या कोई मिस्टेक नमर नौ तुम्हें लगा होगा डीजे और सीबी आई टीम जीत गई पर असल में सुभी जीता था क्योंकि निखिल ने अपनी पूरी लाइफ में कोई गलत काम नहीं किया था बट एंड इंडिकेशन था कि सुभ का कोई बच्चा है या फिर वरिंदा प्रेगनेंट है और वो सुभ के बच्चे की मा है और आगे जाकर वो बच्चा ही कली बनेगा यह सब डीटेल्स के लिए मैंने पूरी सीजन दो बार देखी है और तुम लोगों के लिए वीडियो ला पाया ह दो